Hello everyone, welcome to VIP Eduserv, जहां मिलते हैं आपको exam relevant content. SBI clerk का मेंस एग्जाम हो चुका है और जहां पे आपने देखा कि किस तरीके के क्वेश्चंस, जीए क्वेश्चंस पूछे गए थे और अभी सभी के मन में सबसे बड़ा क्वेश्चन यही आ रहा है कि जिस तरीके से जीए सेक्शन पूछा जा रहा है, तो अभी जो आने वाले हमारे नेक्स्ट एग्जाम है SBI PO mains, इसकी तैयारी हम कैसे करें, जो भी हमारे पास समय बचा हुआ है उस समय में किस तरीके से हम क्या कर सकते हैं जिससे जीए मेरा और बेटर हो जाए। तो आज मैं इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा। कल जो SBI clerk का एग्जाम हुआ था उसमें SBI ने एक डेमो आपको दिखा दिया, एक ट्रेड आपको दिखा दिया कि आपको कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कैसे क्वेश्चन वो बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्वेश्चन फ्रेम कैसे किया जा रहा है। तो वहाँ से आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो वही चीज़ मैं आपको बताऊंगा कि कल मैंने पेपर दिया था और 35 मिनट का सेक्शन होता है SBI clerk में GA का, जिसमें 35 मिनट मैंने पूरे हर एक क्वेश्चन को अच्छे से देखा, एनालाइज करने की कोशिश की किस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम किया जा रहा है और उसी के उसी के बाद मैं अभी ये वीडियो आपके पास लेके आ रहा हूँ जिससे आप ये समझ सकें कि जो नेक्स्ट एग्जाम है SBI PO mains या फिर इस साल जो भी एग्जाम्स आपके आने वाले हैं डिफरेंट बैंकिंग एग्जाम्स की या फिर LIC की वैकेंसी आई है, उसे आप कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। मेन फोकस होगा अभी इस वीडियो में SBI PO mains के लिए, जो कि एक्सपर्ट के अकॉर्डिंग कह सकते हैं थर्टीन्थ ऑफ जनवरी को, यानी कि नेक्स्ट 14 टू 15 डेज में आपके ये एग्जाम होने वाले हैं। तो इसमें जो बचे हुए समय है उसमें हम क्या करें, किस तरीके से करें जिससे हम बेटर प्रिपेयर हो सकें और एग्जाम में अच्छा स्कोर कर सकें। क्योंकि SBI PO के मेंस एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे पूरे के पूरे 50 क्वेश्चंस और ये होंगे 50 क्वेश्चन पूरे 60 मार्क्स के, यानी कि इस बार जो है मेंस एग्जाम में वेटेज जो है जीए का वो काफ़ी हाई है, जिसे फाइनेंशियल अवेयरनेस, banking awareness बोलते हैं हम लोग, इसका बहुत हाई वेटेज है। और क्लर्कल लेवल एग्जाम में कल आपने देखा किस तरह क्वेश्चन पूछे जा रहे थे, लेवल क्या था क्वेश्चंस का, आप समझ सकते हैं कि इमेजिन कर सकते हैं कि पीओ मेंस में कैसा होगा लेवल क्वेश्चन, किस तरीके किस हद तक बोले जाएंगे, कितना डीप क्वेश्चन पूछेंगे, उसी के बारे में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में अच्छे तरीके से हम लोग। बने रहिएगा वीडियो में, देखिएगा अंत तक। बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। बढ़ते आगे डिस्कस करते हैं किस तरीके से प्रिपेयर करें हम लोग। देखिए, मैं कोई बहुत बड़ा जीए का एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन मैंने जो देखा है, मैंने जो ऑब्जर्व किया है, उसके अकॉर्डिंग मैं आपको यहाँ पे बता सकता हूँ कि कैसे क्या हम लोग सुधार कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है, आप लोग भी जानते हैं और इस बात को मानते भी हैं कि बैंकिंग एग्ज़ाम में SBI हो चाहे APS हो, अपने जीए के क्वेश्चंस को पूछने के तरीके को पूरी तरीके से चेंज कर चुका है, है ना। क्वेश्चन पूछने का स्टाइल पूरा बदल चुका है और हम लोग अपने तैयारी जो करते हैं, जिस तरीके से पढ़ते हैं, अपने रीडिंग स्टाइल को उतना चेंज नहीं किए हैं। हाँ, चेंज किए हैं, थोड़ा बहुत चेंज किए हैं। तो सबसे पहला काम हमें क्या करना होगा, अपने लर्निंग स्टाइल को थोड़ा चेंज करना होगा।
अब आप बोलेंगे कि एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक है, इतने समय कैसे हो पाएगा? मैं बताऊंगा सब कुछ कैसे करना है, लेकिन ज़्यादा समय है नहीं तो हम लोग पूरी तरह चेंज नहीं करेंगे, लेकिन हाँ हम लोग चेंज करेंगे, क्या-क्या जो गैप रह गई है उस गैप को फिल करेंगे। कल जिन लोगों का SBI Clerk का एग्ज़ाम था, ऐसा नहीं था उन लोगों को नहीं पढ़ा था, उन लोगों ने पढ़ा था, बहुत पढ़ा था। हम लोग रिसेंट मंथ पढ़े थे, कुछ पिछले के मंथ भी पढ़े थे, लेकिन जो क्वेश्चन यहाँ पूछे गए थे उन चीज़ों को हम लोगों ने स्किप किया था। जिस तरीके से आईपीएस एसबीआई अपने क्वेश्चन स्टाइल को चेंज कर रहा है, उतना ज़्यादा हम लोग खुद को चेंज नहीं कर पाए हैं। मैं एग्जांपल समझाता हूँ एक चीज़ आपको। लेट्स से मैं बात करूँ किसी ग्रैंड स्लैम की, यूएस ओपन की। यूएस ओपन मेल में किसने जीता, फीमेल में उसकी विनर कौन थी, और पहले क्वेश्चन यही आए थे किसने जीता। फिर धीरे धीरे थोड़ा सा चेंजिंग आया कि हम लोग पढ़ने क्या लगे कि मेंस में किसने जीता नहीं, उसने किसको हराया, मतलब रनअप कौन था, ये भी पढ़ लिए। सेकेंड फीमेल में कौन रनअप थी, वही पढ़ लिए। लेकिन अब क्वेश्चन को तरीका को और चेंज करते जा रहा है। क्या चेंज करते जा रहा है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको क्वेश्चन में लिख कर दी जाती है। अब ये पूछ रहा है कि इन दोनों ने अपना फर्स्ट ग्रैंड स्लैम कब जीता। अगर यहाँ पे किसी पर्सन ने, किसी ने नोवाक जोकोविच ने जीता है तो ये उसका हाउ मतलब किस नंबर का ग्रैंड स्लैम था, फर्स्ट था, थर्ड था, फिफ्थ था, सेवेंथ था, ट्वेंटी था। इस तरीके से क्वेश्चन पूछ रहे जा पूछे जा रहे हैं। तो हम लोग इतना ज़्यादा चेंज खुद को नहीं कर पाए हैं। या फिर पहले हम लोग पढ़ते आए थे सिंगल्स के बारे में पढ़ते थे, अब सिंगल्स नहीं पूछेगा, आपसे पूछ देगा डबल के बारे में। मतलब एक एग्जांपल दे रहा हूँ इस तरीके से। तो हम लोग को अपने लर्निंग स्टाइल में चेंज करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल कल आपने देखा नोबेल प्राइज़ से काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए, जिसमें हम लोग पढ़ते क्या हैं, नोबेल प्राइज़ किसने जीता, ठीक है, नेम, वो किस कंट्री के हैं, ये भी पढ़ लेते हैं कई बार। और ये पढ़ते हैं कि उसका थीम क्या था, मतलब किस लिए उन्हें प्राइज़ मिला, उन्होंने क्या डिस्कवरी किया, क्या नहीं किया, उसके बारे में पढ़ते हैं। कल ये पूछा गया कि नोबेल प्राइज़ किसने जीता, वो पहले क्या रह चुके हैं, former president of, governor of federal bank, IMF, ये पूछा गया। तो जिस चीज़ को हम स्किप करते हैं, जिस चीज़ को पढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं समझते हैं, आजकल क्वेश्चन उससे पूछा जा रहा है। और वो भी समझ चुके हैं कि जो चीज़ सभी पढ़ते हैं, सभी जानते हैं, वो चीज़ वो क्वेश्चन में लिख के देते हैं, वो चीज़ पूछते नहीं हैं। तो हमें अपने स्टाइल को चेंज करना पड़ेगा, ये आप डेफिनेटली मान रहे होंगे इस बात को। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं इस बात पे कि हमें किस किस मंथ के करंट अफेयर्स पढ़ने चाहिए, banking awareness, फाइनेंशियल पढ़ने चाहिए। तो जब मैं तो हमेशा बोलूँगा आपको, जैसे कि मैंने SBI Clerk में ही बोला था आप लोगों को कि अगस्त से लेकर के आप लोगों को दिसंबर तक के पढ़ने के लिए, और उसके बाद जनवरी के फर्स्ट वीक पढ़ लें तो अच्छी बात है। लेकिन हम लोगों ने फोकस कहाँ किया था, हम लोगों ने फोकस किया था 3 महीने पे, अक्टूबर, मैक्सिमम लोगों ने, मैक्सिमम लोग एग्जाम देने जो गए थे अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, इन 3 मंथ में फोकस ज़्यादा किए थे। इन 3 मंथ से क्वेश्चन ना के बराबर आए, मैक्सिमम क्वेश्चन आपके सितंबर और जुलाई अगस्त से देखने को मिले थे।
तो अब यहाँ पे S B I P O exam में किस मंथ फोकस करें, तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपको इन इन तीनों में फोकस करना है या फिर आपको अगस्त, सितंबर, अक्टूबर फोकस करना है। आपको पूरे के पूरे सिक्स मंथ पे फोकस करना है। कोई पर्सन आपको अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे आपको ये बात नहीं कह सकता कि आप इन तीन मंथ पे फोकस करें, इससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। हाँ, कोई कह दे वो बात सही हो जाए, this is just a chance. तो आपको करना क्या है, आपको अगस्त से लेकर के दिसंबर तक के सभी चीज़ों को अच्छे से पढ़ना है। साथ ही साथ जिस मंथ में एग्ज़ाम हो रहे हैं उसके अगर थर्टी को एग्ज़ाम होता है तो बीस तक के आप आराम से पढ़ लें, उससे ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं। पंद्रह जनवरी तक के, बीस जनवरी तक पढ़ लें, उससे ऊपर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ये मंथ को कवर करना है। अब इन मंथ में हम कवर करें क्या, क्योंकि समय काफ़ी कम है। एक कल एग्ज़ाम था फिफ्टींथ ऑफ जनवरी, अभी आप एग्ज़ाम देने गए थे तो ये सारे मंथ्स आपने कवर किए थे, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर या फिर सितंबर, अक्टूबर, जो भी आपने मंथ कवर किए थे वो बहुत सारी चीज़ें आपके माइंड में अभी भी है। और पंद्रह दिन बाद फिर एग्ज़ाम आपका है, तो ये सारी चीज़ें आपके माइंड में रहेगी, इसको भूलना नहीं है आपको, ऑब्वियस बात भूलेंगे नहीं। तो हम अभी जो हमारे गैप रह गए थे उस गैप को यहाँ पे फिल करेंगे, जिस गैप में क्वेश्चंस पूछे जा रहे थे। हम पढ़ के गए ये, हम पढ़ के गए ये, क्वेश्चन आगे इस बीच से, इस बीच में जो गैप रह गई थी उस गैप को यहाँ फिल करेंगे। आइए जानते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसे हमें हंड्रेड परसेंट पढ़ना चाहिए, उससे हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे, हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। सबसे पहले बता दिया आपको कवर क्या करना है, अगस्त से दिसंबर प्लस जनवरी, ठीक है। अब डिस्कस करेंगे हमें किस पॉइंट पे फोकस करना है, क्या ज़्यादा पढ़ना है। सबसे पहले आरबीआई के जितने भी गाइडलाइंस सर्कुलर आते हैं, सेम एज सेबी के गाइडलाइंस सर्कुलर रेगुलेशंस, मतलब आरबीआई और SEBI, RBI most important, SEBI important है। जितने भी गाइडलाइंस आते हैं, सर्कुलर आते हैं, उसके हर एक चीज़ों को ध्यान से पढ़ना है। उसमें जो भी चीज़ दी गई है उसके हर एक पॉइंट को आपको याद होना चाहिए। आपने देखा हमेशा इससे कैसे क्वेश्चन आते हैं, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन। आपको दिया जाएगा क्वेश्चन, उसके नीचे ए बी सी, आपको बताना होगा इसमें से कौन सा सही है कौन सा गलत है। तो आपको जब तक उस चीज़ के बारे में, उस गाइडलाइन के बारे में आपको हर एक पॉइंट के बारे में नॉलेज नहीं होगी, तब तक आप यहाँ से इसे यहाँ पे सॉल्व नहीं कर पाएंगे, इस क्वेश्चन को सही से नहीं कर पाएंगे। लेट्स से मैं एग्जाम्पल समझाता हूँ। जैसे रिसेंटली अभी एक सर्कुलर आई थी, इसमें अर्बन कोऑपरेटिव बैंक के ऊपर कुछ बताया गया था, गाइडलाइंस आई थी। इसमें इसे फोर टीयर में डिवाइड किया गया था और सभी टीयर में उनका नेटवर्थ कितना होना चाहिए, उनका सी आर ए आर कितना होना चाहिए, उनका फिर और भी चीज़ें जो भी वैल्यूज होती हैं वो सारी चीज़ वहाँ बताई गई थी। तो इस तरह की जितनी भी चीज़ आती हैं वो आपको पता होना चाहिए। खासकर आप उस जगह फोकस करेंगे जहाँ पे कोई वैल्यूज आती है, कोई फिगर्स आते हैं, लेट्स से फाइव करोड़, टेन करोड़, कुछ भी ऐसी चीज़, टू करोड़ या फिर जो भी आती हैं वैल्यूज, ट्वेल्व परसेंट, नाइन परसेंट, इन सब चीज़ पे आपको फोकस करना है। इस इन फिगर्स पे ही क्वेश्चंस आपको देखने को अधिक से अधिक मिलते हैं एग्जाम में। इसके अलावा लेट से अगर किसी चीज़ को अपॉइंट करने की बात आई, अगर ऑम्बड्समैन, लेट से ऑम्बड्समैन कोई अपॉइंट करना है, या फिर कोई किसी बैंक में आपको ये बताया गया कि अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है या कोई भी बैंक ऐसा है जो कि कुछ नया चीज़ इशू कर सकता है, डिजिटल लेंडिंग कर सकता है, कुछ भी ऐसा कर सकता है, उसके लिए क्या क्राइटेरिया होनी चाहिए, क्या क्राइटेरिया होनी चाहिए, उसके हर एक पॉइंट, कितने साल से वो काम करना होना चाहिए, कितने साल से उनका नेट प्रॉफिट कितना होना चाहिए प्रीवियस थ्री ईयर में, प्रीवियस टू ईयर्स में, कितना परसेंट उनका एनपीए होना चाहिए, मतलब हर एक पॉइंट जो है वो आपको पता होना चाहिए। तो इस चीज़ पे बहुत फोकस करेंगे आप। आरबीआई गाइडलाइंस, सेबी गाइडलाइंस कम ही आती, जो भी आती काफ़ी इंपॉर्टेंट होती ही है। लेट से आरबीआई ने या सेबी ने कोई ऐसा सर्कुलर निकाला जिसमें उन्होंने बताया कि कुछ अपॉइंटमेंट के बारे में, लेट से अ, अ, किसी बैंक के एमडी सीईओ के अपॉइंट किया जा सकता है, उनका मैक्सिमम टेन्योर कितने का होना चाहिए, कितने ईयर्स का, उनका मिनिमम एज कितना होना चाहिए, मैक्सिमम एज कितना होना चाहिए, कंटिन्यूस कितने साल तक अपॉइंट हो सकते हैं। मतलब एक एग्जांपल मैं दे रहा हूँ, इस तरह के जो भी पॉइंट्स होते हैं उन सभी पॉइंट्स के बारे में अब वो क्लियर नॉलेज होनी चाहिए, जिसमें क्या है क्या नहीं है। क्योंकि जब वो ऑप्शन क्रिएट करते हैं ना तो हमें लगता है कि नहीं अच्छा यही ये हो सकता है, ये था उसमें शायद। अब लिखा गया कि इसमें मैक्सिमम एज सेवेंटी ईयर्स होना चाहिए, तो आपको लगेगा एक में रहेगा नहीं सेवेंटी नहीं, इसमें सिक्सटी सेवेंटी टू ईयर्स होना चाहिए, आपको लगेगा नहीं नहीं सेवेंटी वाला राउंड फिगर ही हो सकता है। तो वो जो लगता है ना ये हमें दिक्कत करता है, यही एग्जाम में हम याद नहीं कर पाते, रिकॉल नहीं कर पाते हैं। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान से पढ़ना होगा, अब बार बार पढ़ना हो ताकि आपको वो चीज़ याद रहे। सेम एज सेबी, अगर कोई ऐसी कोई अगर बॉन्ड लॉन्च हुआ, किसी ने म्यूनसिपल बॉन्ड लॉन्च कर दिया या फिर कोई भी गोल्ड ईटीएफ है, कुछ भी ऐसा आया, तो उसके उसके रिगार्डिंग क्या रूल्स बनाए गए हैं, क्या अगर कुछ रिसेंट कुछ भी ऐसा आया है, कितने का लॉन्च हुआ है, ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। इसे आप ज़रूर से फोकस करेंगे तब आपका एग्ज़ाम काफ़ी सही होगा, आप आराम से क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएंगे। इन चीज़ पे बहुत फोकस करें। मैंने एग्जाम्पल समझा दिया आपको क्या करना है, उस तरीके से आप तैयारी करेंगे। अगर आप देखेंगे पिछले छः महीने में तो बहुत ज़्यादा गाइडलाइंस, बहुत सर्कुलर नहीं आते हैं, छः सात दस बारह होंगे, उसे आप आराम से आपने पढ़ा भी होगा, नहीं पढ़े हैं तो अभी आप बचे समय आराम से कवर कर सकते हैं। क्लियर इतना बात। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग रिपोर्ट स्कीम की। तो आरबीआई जो भी रिपोर्ट स्कीम लॉन्च करता है, रिसेंटली जो भी लॉन्च किया है, उस रिपोर्ट में उसने क्या कहा, क्या इंपॉर्टेंट उसके आउटकम्स थे, उन सब चीज़ बारे में पता होना चाहिए। रिसेंटली एक रिपोर्ट आई, इसमें बताया गया था एनपीए जो है वो कितना परसेंट डिक्रीज कर गया है, 2021 में, 2018 में कितना था, अभी कितना परसेंट इंक्रीज डिक्रीज किया है, बाकी इस तरह की कई चीज़ें बात की गई। इन सब के बारे में आपको पता होना चाहिए, कौन सी रिपोर्ट आरबीआई ने लॉन्च किया, उसमें क्या क्या की फाइंडिंग्स थे, वो सब चीज़ को आप ज़रूर से ध्यान रखेंगे। ठीक है, इसके बाद आते हैं हम लोग गवर्नमेंट स्कीम के ऊपर। तो कौन सा गवर्नमेंट स्कीम, ऐसी कोई भी स्कीम जो कि रिसेंटली लॉन्च हुई है या फिर उसमें रिसेंट कोई अपडेट किए गए हैं, तो वो उन सब स्कीम के बारे में पढ़ेंगे आप। स्कीम के बारे में आपको हर एक पॉइंट पता होना चाहिए।
क्योंकि क्वेश्चंस कैसे आते हैं, क्वेश्चन आएंगे आपके स्टूडेंट वाले, दिया जाएगा ये स्कीम है, इस स्कीम में इसमें से कौन सा पॉइंट सही नहीं है या फिर कौन सा पॉइंट इसमें से गलत है या फिर सही नहीं, कुछ भी ऐसा पूछा जाएगा। वहाँ पे आपको स्कीम के बाद जब तक आपको हर एक फीचर पर नहीं पता होगा वो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है या फिर सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, उसमें कितने कितना का अलॉटमेंट किया गया है, अलॉटमेंट वैल्यू जो है ये बहुत फोकस करेंगे इसके ऊपर, वैल्यू से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और फिर जो भी उससे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आपको पूछी जाएगी। तो आपको स्कीम के बारे में हर एक पॉइंट पता होना चाहिए। स्कीम का अगर कोई शॉर्ट फॉर्म है तो उसका फुल फॉर्म क्या है वो भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे, नेक्स्ट जो मैं लिखा है यहाँ पे आरबीआई रिलेटेड न्यूज। आरबीआई के ने जितने भी जो भी न्यूज न्यूज में रहे हैं, आरबीआई ने कुछ भी ऐसा चेंजिंग किया, कुछ भी ऐसा किया है, किसी का लाइसेंस रद्द कर दिया गया, किसी पे पेनल्टी लगा दिया गया, या फिर कुछ भी ऐसी चीज़ें हैं, आरबीआई ने किसी के मर्जर को अप्रूव कर दिया है, या फिर किसी को बोला है कि शट डाउन करने के लिए, कल पूछा गया था। ऐसे कई जो भी चीज़ें न्यूज़ में रहती है, रिसेंट मंथ में रहे हैं, उसे आप ज़रूर से पढ़ें, ध्यान रखें। इसके बाद बाकी अदर बैंक्स जो न्यूज़ में रहे हैं, खासकर जो भी पब्लिश्ड बैंक तो पता ही है आपको, पब्लिश्ड बैंक, उसके अलावा small finance bank, payment bank, urban cooperative bank, neo bank, NBFC, इन सब के जो भी रिसेंट न्यूज़ रहे हैं वो आपको पढ़ने अच्छे से, ठीक है। तो ये कुछ मैंने पॉइंट लिखा था जो कि बिल्कुल इम्पॉर्टेंट है आपके एसबीआई एग्ज़ाम के लिए। और ध्यान रखेंगे जब कभी आप पढ़ें पूरा फोकस होकर पढ़ें, हमेशा डीप में स्टडी करें, हर एक पॉइंट को हम लोग करते ही क्या ना ऊपर ऊपर से पढ़ लेते हैं, अच्छा इसका ये था हो गया, नहीं, आपको पूरा डिटेल्स में पढ़ना है। अब जो चीज़ हम पढ़ चुके हैं वहाँ जो गैप रह गई थी उस गैप को कैसे फिल करना है उसके बारे में बात करूँगा यहाँ पे। जैसे कि हम लोगों ने नोबेल प्राइज़ के बारे में पढ़ रखा है पहले से, नोबेल प्राइज़ में सिग्नल फील्ड में दिए जाते हैं, कौन विनर था और उसे किस चीज़ के लिए, किस चीज़ कंट्रीब्यूशन के लिए उसे नोबेल प्राइज़ दिया गया। अब कई बार हम लोग ये स्किप करते हैं वो किस किस कंट्री से बिलोंग करते हैं, क्योंकि कई नाम होते हैं, काफ़ी अजीब से नाम ही होते हैं। उसके बाद उनका कंट्री याद रखना रख पाना थोड़ा मुश्किल सा हो जाता है। तो आपने तो पहले से काम कर चुका है, आपने तो नाम याद कर लिया है, किस फील्ड में होगा आपने याद कर लिया है, बचा क्या, बचा उनका किस कंट्री से बिलोंग करते हैं, वो पहले क्या थे, अगर वो किसी अच्छे जगह पे, किसी पोस्ट पे, किसी इंस्टीट्यूट में काम कर चुके हैं, वो आप ज़रूर से ध्यान रखेंगे। हालांकि होता क्या है ना कि जब आप पढ़ेंगे न्यूज़पेपर तो वहाँ पे जब न्यूज़ पब्लिश होती है फर्स्ट टाइम, तो वहाँ पे दिया गया होता है कि इन्हें नोबेल प्राइज़ दिया गया, और उन पर्सन के बारे में वहाँ पे बहुत कुछ लिखा होता है कि ये इनका ये इस यूनिवर्सिटी में रिसर्च करते थे, उनका इतना जर्नल रिलीज़ कर चुके हैं, इतने सारे उन्होंने रिसर्च पेपर रिलीज़ किए हैं, वो पहले इस बैंक के सीईओ थे, वो सारी बातें वहाँ लिखी होती है। लेकिन वो पढ़ते कहाँ से, हम लोग तो किसी सोर्स को फॉलो करते हैं, वहाँ से हम लोग कलेक्शन करते हैं। तो इसीलिए अगर पेपर पढ़ते हैं या न्यूज़पेपर तो वहाँ से आप सारी सारी चीज़ें कवर कर सकते हैं, लेकिन समय तो है नहीं। हाँ, लॉन्ग टर्म में करना चाहते हैं, इस तरह पर कर रहे हैं, इस इन चीज़ों को फॉलो करेंगे तो आपको हमेशा ये सब इन्फॉर्मेशन आपके माइंड में हमेशा रहेगी।
तो जो चीज़ मैं बता रहा था कि जो चीज़ आपने यहाँ पे पहले से पढ़ रखा है, SBI Clerk के लिए पढ़ा था, किसी एग्जाम के लिए पढ़ा था आपने, उन चीज़ों को आगे कंटिन्यू करें और उस उन जो पढ़ चुके हैं वो तो याद है ही आपको, उसके अलावा जो पॉइंट मैंने बताया आपको उस तरह की चीज़ों को आप पढ़ लें, ठीक है। फॉर एग्जांपल रैंक इंडेक्स की अगर बात करें, रैंक इंडेक्स में जनरली करते हैं क्या हम लोग, हम लोग ये पढ़ लेते हैं कि फर्स्ट रैंक किसका था वर्ल्ड में, इंडिया का कोई रैंक रहा है, इंडिया का रैंक क्या था। फिर हम ये पढ़ इंडिया से अगर कोई सिटी रही है, कुछ भी ऐसा रहा, उसका एक दो पोजीशन क्या क्या था वो पढ़ लेते हैं। लेकिन क्वेश्चन पूछे जाते हैं नहीं आजकल, क्योंकि उन्हें पता है कि आपको फर्स्ट रैंक पता है, इंडिया का रैंक पता है। वो पूछते हैं कि इसमें से टॉप फाइव में कौन नहीं था या टॉप फाइव में कौन इसमें से था। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा, क्योंकि आपने ये तो पढ़ रखा है ना पहले से कि फर्स्ट रैंक पे कौन था। आपको करना क्या है, यहाँ पे गैप को फिल करना है, यानी कि आपको याद करना है यहाँ पे बाकी के चार रैंक, टॉप फाइव में टॉप फोर, बाकी फोर कंट्रीज कौन कौन थे वो आपको याद रखना है, बाकी फोर स्टेट कौन से थे वो आपको ध्यान रखना है। इस तरीके से आप इन चीज़ों को जो गैप बचा हुआ है, जो रह गया था आपका, उसे आप यहाँ पे फिल करें। और SBI PO वहाँ पे कुछ कुछ ऐसे देखने मिलेंगे, जैसे कुछ एक बड़ा सा पैराग्राफ दे दिया गया, उस पैराग्राफ में किसी किसी जगह पे कुछ कुछ ब्लैंक्स दे दिए गए, एक पैराग्राफ दिया गया उसमें कुछ कुछ जगह पे कुछ ब्लैंक्स दे दिए गए, और फिर आपको नीचे दिया जाएगा एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये जो भी कुछ लिखा गया था ये किस स्कीम से रिलेटेड था, ठीक है, किस स्कीम से वो आपको पूछा जाएगा। सेकंड ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, अगर जो स्कीम आपने बताया इस स्कीम से था तो इसमें जो ये जो आपके यहाँ पे गैप दिए गए थे फिर ब्लैंक्स थे, इसमें लेट से कुछ अमाउंट हो सकता है, कुछ वैल्यू हो सकता है, वो चीज़ पूछा जाएगा उसको फिल करने के लिए। तो पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चन भी आपको वहाँ पे देखने को मिल सकते हैं, जहाँ पे ब्लैंक्स दिया गया हो, स्कीम के बारे में पूछ रहा हो, स्कीम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पूछ रहा हो, तो ये चीज़ भी वहाँ पे पूछा जा सकता है। तो इस इन सब तरफ से आप पढ़ेंगे, अगर डिटेल्स में अगर पढ़ेंगे तो ऐसे क्वेश्चन कर पाएंगे, अदरवाइज आप ऐसे क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो कि मैं बताई आपको यहाँ पे सेशन में कि आपको कैसे तैयारी करनी है SBI PO के लिए। और मैं एक, अगर एक बार थोड़ा समराइज कर दूँ सेशन को, तो सबसे पहली चीज़ आपको अपना क्या करना है, आपको लर्निंग इस टाइम थोड़ा चेंजिंग लाना है। जो बचे हुए समय है उसमें आपको ये सब टॉपिक्स पे फोकस करना है जो आपने शायद नहीं पढ़े थे, जैसे उस अच्छे तरीके से पढ़ना है और फिर उससे रिटेन करना है माइंड में, बार बार रिवाइज करना है, रिपीटेशन करना है, जिससे आप यहाँ पे इन चीज़ों को रिकॉल कर पाएंगे, ध्यान रख पाएंगे। और मैंने बताया आपको जो भी वैल्यूज आती हैं, वैल्यूज फिगर बेस्ड, उन फिगर्स को आपको ध्यान रखने की कोशिश करनी, अभी से करेंगे तभी आप वहाँ पे कर पाएंगे, लास्ट स्टेप पे ये काम कर पाना पॉसिबल नहीं होता है। और फिर मैंने बताया आपको ये चीज़ जो हम लोगों ने पहले से पढ़ा था अब तक पढ़ लिया है हम लोगों ने, और जो गैप रह गया हमारा उस गैप से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, उस गैप को यहाँ पे फिल करना है, तो वो भी आप करेंगे। और आपको यहाँ पे जो मैं बताया आपको कि कोई भी तीन मंथ फोकस नहीं करना है, आपको पूरे जो भी यहाँ बताए गए हैं आपको अगस्त से जनवरी तक के पूरे मंथ पे फोकस करना। यही थी पूरी बातें, आपको समझ में आया होगा। इस तरीके से आप तैयारी करें और डेफिनेटली आपको यहाँ फ़ायदा मिलेगा, आप बेटर प्रिपेयर कर पाएंगे SBI PO mains के लिए। तो बस यही था, इस वीडियो को शेयर जरूर से कीजिएगा अधिक से अधिक, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, और ये कुछ हैंडल्स हमारे, इसे आप फॉलो कर सकते हैं। Thank you.